दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे ट्रिपल सी के बारे में। ट्रिपल सी का फॉर्म आप किस प्रकार से ऑनलाइन कर सकते हैं और क्या-क्या प्रोसेस है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे, इस वीडियो में मैं इसी के बारे में स्टेप बाय स्टेप जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले आपको गूगल को ओपन करना है। गूगल ओपन करने के बाद यहाँ पे टाइप करना है ट्रिपल सी ऑनलाइन अप्लाई, इसको सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद जो पहला वाला इंटरफेस खुल के आएगा आपके सामने, लिंक खुल के आएगा, इसी पे आपको क्लिक करना है। Student information and enrolment system, इस पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल के आएगा। तो यहाँ पे आपकी इंपॉर्टेंट जो फॉर्म अप्लाई करने के लिए जो भी सर्विसें हैं यहाँ पे आपके सामने खुल के आएगी। तो इसको यहाँ पे देखिए कट का निशान है, कैंसिल कर देना। उसके बाद आप नीचे जाएंगे। नीचे जाने के बाद आप यहाँ देखेंगे राइट साइड में लिखा हुआ है ऑनलाइन अप्लाई ऑनलाइन, इस पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपके सामने देखिए इस टाइप का इंटरफेस खुल के आएगा। तो इसको आपको सिंपल सा ऊपर कर लेना है। ऊपर करने के बाद देखेंगे आप यहाँ पे बीच वाले में आईटी लिटरेसी प्रोग्राम में यहाँ नीचे लिखा हुआ पहला बेसिक कंप्यूटर कोर्स के लिए है, दूसरा है CC course on computer concept. दूसरे वाले लिंक पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे पीडीएफ फाइल डाउनलोड होगी। यहाँ पे आपको स्टेप बाय स्टेप किस प्रकार से ऑनलाइन करना है इसका इंटरेक्शन बताया जाएगा। उसके बाद आपको नीचे आना है, यहाँ घोषणा लिखा हुआ है, इस पे आपको यहाँ पे अप्लाई कर देना है। अप्लाई करने के बाद I agree and proceed वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद देखेंगे आपके सामने यहाँ पे complete step by step form भरने के लिए आपके पास एक खुल के पेज आएगा। तो यहाँ पे हम शुरू करते हैं। पहला लिखा हुआ रजिस्ट्रेशन डिटेल्स, यहाँ पे पंजीकरण के लिए जो पहली डिटेल्स यहाँ पे हमको डालना है। यहाँ पे पहला ऑप्शन दिया हुआ है कि इससे पहले या आपने किसी नीलेट या एग्जाम सेंटर के लिए अप्लाई किया, तो यहाँ पे आपको पहला वाला ऑप्शन नो कर देना है। दूसरा लिखा हुआ है क्या आपने CCC परीक्षा के लिए इससे पहले आवेदन किया, अगर आप किए होंगे तो इसको यस कर दीजिए, अदरवाइज नो। इसके बाद नीचे आपको आना है अप्लीकेंट फुल नेम, यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पे आपको अपना नाम टाइप कर देना है। टाइप करने के बाद फिर नीचे आप देखेंगे यहाँ पे लिखा हुआ केयर देखभाल, यहाँ पे आपके जो पेरेंट्स होंगे माता पिता, उनमें से किसी एक को सिलेक्ट कर देना है और उनका नाम यहाँ पे टाइप कर देना है। फिर नीचे आते हैं यहाँ पे मदर्स नेम, अपनी माता जी का नाम आप यहाँ पे टाइप कर देंगे। उसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पे आपसे पूछ रहा है जेंडर, तो यहाँ पे आपका जो भी जेंडर होगा आप यहाँ पे जेंडर को सिलेक्ट कर देंगे। सिलेक्ट करने के बाद नीचे आना है आपको, देखेंगे यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ, आपसे जन्म की तिथि मांग रहा है, यहाँ पे आप इस पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको वापस इसी पे क्लिक करना है। जो भी आपका ईयर होगा आप ईयर सेलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद जो भी मंथ होगा उसको सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे जिस डेट में आपका जो डेट है उसको सिलेक्ट करेंगे। फिर नीचे आपको आना है, यहाँ पे कैटेगरी लिखा हुआ, आप किस वर्ग से बिलोंग करते हैं, तो यहाँ पे जिस वर्ग से आप बिलोंग करते हैं उसको आप यहाँ पे सिलेक्ट कर दीजिएगा। उसके बाद नीचे आपसे ऑक्यूपेशन मांग रहा है, आप कौन सा व्यवसाय करते हैं, तो यहाँ से अगर पहला लिखा हुआ गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, दूसरा है सरकार के उपक्रम के लिए, तीसरा है सेल्फ एम्प्लॉयड, चौथा। अगर इसमें से आप कुछ भी नहीं तो यहाँ पे अदर्स वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपको नीचे जाना है, यहाँ देखेंगे आप डिसेबिलिटी लिखा हुआ है, दिव्यांगता। अगर आप विकलांग है तो यहाँ पे यस क्लिक कर देंगे। यहाँ पे यस क्लिक करने के बाद आपको वहाँ पे विकलांग का प्रकार लिखना पड़ेगा, कितना परसेंट आप डिसेबल है वहाँ पे उसकी जानकारी देनी पड़ेगी। फिर नीचे आते हैं, लिखा हुआ ईडब्ल्यूएस, आर्थिक रूप से अगर आप कमजोर वर्ग के हैं तो आपके पास ईडब्ल्यूएस की सर्टिफिकेट होगी। उसको यस करने के बाद उसका सारा क्रमांक डालेंगे, एप्लीकेशन नंबर डालेंगे, सारा कुछ टाइप कर देंगे। अगर आप ईबीएस सर्टिफिकेट आपके पास नहीं है तो इसको नो कर देंगे। फिर आपको नीचे आना है, यहाँ पे लिखा हो फोन विथ स्टडी कोड। अगर आपके पास लैंडलाइन कनेक्शन है तो आप यहाँ पे उसका नंबर टाइप कर सकते हैं, अदरवाइज इसको छोड़ छोड़ सकते हैं। फिर नीचे आपको आना है मोबाइल नंबर, यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर टाइप कर देना है। उसके बाद नीचे आएंगे आप, यहाँ पे आपको अपना ईमेल एड्रेस टाइप करना है। फिर नीचे आने के बाद उसके बाद आपसे पूछ रहा है यहाँ पे एड्रेस की डिटेल्स आपको टाइप करना है। तो यहाँ पे देखिए इसमें दो लाइन है, address line one, address line two, इसको आपको कंपलसरी टाइप करना है। यहाँ पे आप अपने गांव का पूरा पोस्ट के साथ नाम लिखेंगे। उसके बाद नीचे आपको लिखना है कि आपका जिला कौन है, तहसील कौन है, ये आप टाइप कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे सिटी नेम लिख सकते हैं, जो आपकी लोकल सिटी होगी उसका नाम टाइप कर सकते हैं। फिर आप देखेंगे यहाँ पे राज्य का नाम लिखा हुआ है, तो आप किस राज्य से बिलोंग करते हैं उसको आपको यहाँ पे टाइप कर देना है। फिर नीचे हम आएंगे, यहाँ पे आपसे पूछ रहा है आप किस जिला से बिलोंग करते हैं, तो जो भी आपका जिला होगा उसको आप यहाँ पे सिलेक्ट कर देंगे। सिलेक्ट करने के बाद नीचे आपसे पूछ रहा है आपके एरिया का जो पिन कोड है उसको यहाँ पे टाइप करना है। अब उसके नीचे जाने के बाद आप देखेंगे यहाँ पे आपसे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की जो डिटेल्स होगी उसको मांग रहा है, यानी आपके पास कितना डिग्री है, आप कितना पढ़े हुए हैं। तो यहाँ पे जो हाईएस्ट एजुकेशन की आपकी डिग्री होगी आप इस पे यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं।
उसके बाद पासिंग ऑफ ईयर्स, जिस भी क्वालिफिकेशन को आप वहाँ पे सेलेक्ट करेंगे उसका पासिंग ईयर आपको यहाँ पे टाइप करना है। उसके बाद आप नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद लिखा हुआ है यहाँ पे अप्लाइड एज, किस रूप से आप आवेदन करना चाहते हैं, डायरेक्ट या किसी संस्थान के द्वारा। तो यहाँ पे आप डायरेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद नीचे आप आएंगे, लिखा हुआ है किस परीक्षा के लिए आवेदन किया है, तो यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे एग्जाम मंथ, एग्जाम साइकिल। उसके बाद सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको दिखाएगा कि आप, अ, किस महीने के लिए यहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं। उसके बाद नीचे आएंगे, आपसे लिखा हुआ एग्जामिनेशन सेंटर, यहाँ पे जो पहला आपका एग्जामिनेशन सेंटर होगा, यहाँ पे आप दो एग्जाम सेंटर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको अपना स्टेट चूज करना है। स्टेट चूज करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पे सेलेक्ट शो होगा परीक्षा केंद्र, कौन से परीक्षा केंद्र पे आप जाना चाहते हैं, तो यहाँ से आप परीक्षा केंद्र चूज कर लेंगे। उसके बाद लिखा हुआ है सेकंड के लिए एग्जामिनेशन लोकेशन जो आपकी सेकंड वाली है, तो इस पे आपको सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पे जो भी आप दूसरा ऑप्शनल में रखेंगे उसको चूज कर लेना है। चूज करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पे लिखा हुआ है आइडेंटिफिकेशन डिटेल्स, यहाँ पे लिखा हुआ आधार कार्ड नंबर, तो आप यहाँ पे अपना आधार कार्ड नंबर टाइप कर देंगे। उसके बाद नीचे यहाँ पे मांग रहा है अपलोड फोटो, तो यहाँ पे फोटो अपलोड करने के लिए आपको 5 केबी से 50 केबी, केबी जेपीईजी फाइल होनी चाहिए। उसके लिए जो पिक्सल में आप टाइप करेंगे 132 गुणे 170, या आपकी फोटो जो लगेगी 132 गुणे 170 पिक्सल की रहेगी। एग्जाम्पल के लिए आप यहाँ पे देखिए, हेल्प के लिए यहाँ से रिसाइज इमेज कर सकते हैं। अगर आप जैसे यहाँ पे आपको सिंपल में बताया जाएगा उस प्रकार से आप कर सकते हैं। अगर आप कंप्यूटर चलाते हैं तो फोटोशॉप में जाएंगे तो वहाँ पे इमेज, इमेज वाले ऑप्शन पे जाएंगे तो वहाँ इमेज रिसाइज लिखा रहता है, उस पे आप वहाँ से कर सकते हैं। उसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पे 7 पॉइंट जो है अपलोड सिग्नेचर के लिए, तो अपलोड सिग्नेचर के लिए यहाँ पे आपको देखिए 5 केबी से 20 केबी तक की सिग्नेचर आपकी होनी चाहिए। अब यहाँ पे देखेंगे पिक्सल की बात करें तो 170 गुणे 132 पिक्सल की यहाँ पे आपको साइज बनानी पड़ेगी। उसके बाद आप नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद देखिए यहाँ पे लेफ्ट थंब यानी बाएं हाथ के अंगूठे का निशान आपको यहाँ पे उसकी भी सेम साइज रहेगी 5 केबी से 20 केबी तक, 170 गुणे 132 पिक्सल की। उसके बाद आपको नीचे आना है, नीचे आने के बाद यहाँ पे देखिए अपलोड करने के लिए जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपकी जो गैलरी है वो खुल के आ जाएगी। तो यहाँ से आप इस प्रकार से अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद नीचे आएंगे, आपको यहाँ पे कैप्चा कोड डालना है। जो भी इसमें कैप्चा कोड आपके सामने दिखेगा उसको यहाँ पे टाइप कर देना है। टाइप करने के बाद यहाँ पे डिक्लेरेशन वाले ऑप्शन पे यहाँ पे इसकी कंडीशन को अप्लाई कर देना है। अप्लाई करने के बाद यहाँ सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आप देखेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार का प्रीव्यू नजर आएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं, मिलान कर सकते हैं कि आपके द्वारा भरी गई जो भी डिटेल्स है यहाँ पे सब कंप्लीट है। उसके बाद आपको नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद यहाँ पे आप देखेंगे फाइनल सबमिट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप फाइनल वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपसे यहाँ पेमेंट के लिए रिक्वायर्ड करेगा कि आप इसके लिए जो भी पेमेंट है आप उसको पेड करिए। तो यहाँ पे देखिए आपके सामने तीन ऑप्शन नजर आएगा। पहला ऑप्शन यहाँ पे सीएससी एसपीवी के द्वारा, दूसरा है नेफ्ट या आरटीजीएस कर सकते हैं, इसका डेट भी यहाँ पे दिखाई देगा आरटीजीएस का। उसके बाद यहाँ पे तीसरा वाला ऑप्शन है ऑनलाइन के लिए, आपको इस पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप नीचे आएंगे, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है भुगतान करें, पे ऑनलाइन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद देखेंगे आपके सामने यहाँ पेड करने के लिए तीन ऑप्शन नजर आएंगे। पहला आप नेट बैंकिंग के द्वारा कर सकते हैं, दूसरा है क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड के द्वारा कर सकते हैं, तीसरा यहाँ पे है क्यूआर कोड के द्वारा कर सकते हैं। तो सबसे बेटर वाला जो ऑप्शन यहाँ पे क्यूआर कोड का, क्यूआर कोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे सिलेक्ट क्यूआर कोड भीम यूपीआई इस वाले ऑप्शन पे सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आपके सामने इस टाइप का क्यूआर कोड आएगा। आप गूगल पे या फोन पे से इसको पे कर सकते हैं स्कैनर के द्वारा। इसके लिए आपको पाँच सौ नब्बे रुपए की फीस पेड करनी होगी। जैसे ही आप इस पे स्कैन करेंगे तो आपके सामने फाइनल पेज खुल के आ जाएगा। जो भी आपकी रिसिप्ट रहेगी वो रिसिप्ट आपके सामने खुल के आ जाएगी। आई होप वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।